हाय स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम देख रहे हैं केशवदास सरस्वती वंदना। यह अध्याय कक्षा बारह हिंदी साहित्य का पाठ दस है। यहाँ हम केशवदास के सभी छंदों की संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और विशेष देखने वाले हैं। सबसे जो पहला छंद है वह है सरस्वती वंदना के नाम से। तो यहाँ हम सबसे पहले इसके संदर्भ की बात करते हैं। तो इसका संदर्भ इस प्रकार रहेगा। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित बहुमुखी प्रतिभा के धनी कवि केशवदास द्वारा रचित प्रसिद्ध महाकाव्य रामचंद्र चंद्रिका से लिया गया है। इस अंश को हमारी पाठ्य पुस्तक में सरस्वती वंदना शीर्षक से संकलित किया गया है। इस छंद का प्रसंग इस प्रकार रहेगा। प्रसिद्ध महाकाव्य रामचंद्र चंद्रिका का प्रारंभ करते समय कवि ने मंगलाचरण के रूप में माता सरस्वती की महिमा और उदारता का बखान किया है। कवि का मानना है कि माँ सरस्वती की महिमा और उदारता का वर्णन ऋषि, मुनि और देवता तक नहीं कर सके तो भला मैं कैसे उस उदारता का पूर्ण बखान कर पाऊंगा। इस छंद की व्याख्या की प्रारंभिक पंक्तियां ये रहेंगी कि रीतिकाल के प्रसिद्ध कवि केशवदास माता सरस्वती की वंदना करते हुए कहते हैं, बानी जगरानी की उदारता बखानी जाई, ऐसी मति उदित उदार कौन की बही। यहाँ केशवदास जी कह रहे हैं, सरस्वती की वंदना करते हुए कह रहे हैं कि संसार में इतनी प्रखर बुद्धि भला किसकी है। बानी यहाँ सरस्वती के लिए आया है और संसार की देवी जगरानी, जगरानी यानी संसार की देवी, उदारता यानी उसकी महिमा, उसकी उदारता का बखानी वर्णन कर सके, ऐसी मति, मति यानी बुद्धि, ऐसी बुद्धि, उदित का मतलब होता है उत्पन्न होना, कौन की भई, किसकी हुई है, किसने प्राप्त पाई है, ऐसी उदार बुद्धि किसने पाई है। यहाँ कहना चाहते हैं कि संसार में इतनी प्रखर बुद्धि वाला कौन है जो जगत की पूज्य देवी वाग्देवी सरस्वती की उदारता का वर्णन कर सके। यह कहते हैं कि जगत की देवी सरस्वती की उदारता का वर्णन कर सके, भला संसार में ऐसी प्रखर बुद्धि, ऐसी उदार बुद्धि किसने प्राप्त की है, किसने पाई है।
अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसा संसार में कोई भी नहीं है जो संसार की देवी, संसार की पूज्य देवी माता सरस्वती की उदारता का बखान कर सके। संसार में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है। आगे कहते हैं केशवदास जी सरस्वती वंदना में, देवता प्रसिद्ध सिद्ध ऋषिराज तपवृंद कही कही हारे सब कही न काहू पाई। इसके माध्यम से कह रहे हैं कि देवता प्रसिद्ध सिद्ध, जो प्रसिद्ध देवता हैं, जो प्रसिद्ध सिद्ध हैं, सिद्ध से यहाँ तात्पर्य मुनियों से हैं। यहाँ कहना चाहते हैं केशवदास जी कि देवता, प्रसिद्ध मुनि, ऋषिराज, ऋषि और तपवृंद जो योगी हैं, सन्यासी हैं, वो यहाँ कहना चाहते हैं कि प्रसिद्ध देवता, मुनि, ऋषि और जो तपस्वी हैं, कहीं कहीं आ रहे, वो सब माँ सरस्वती के गुणों का बखान करते करते, माँ सरस्वती के गुणों की प्रशंसा करते करते थक गए, पर कोई भी उनके गुणों का पूर्णतः वर्णन न कर सका। कहीं कहीं हारे सब कहीं न काहू ले, पूरी तरह से माता सरस्वती की महिमा का बखान कोई भी नहीं कर पाया। क्या कहना चाह रहे हैं कि देवता प्रसिद्ध जो मुनि हैं, ऋषि हैं और जो तपस्वी हैं, वो सब माँ सरस्वती की प्रशंसा का, माँ सरस्वती माँ सरस्वती की उदारता और उसके गुणों का बखान करते करते, वर्णन करते करते सब थक गए हैं। फिर भी कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो उसकी गुणों की, उसकी महिमा की उदारता का पूर्णतया पूरी तरह से वर्णन किया हो, ऐसा कोई भी नहीं है। अर्थात पूरी तरह से माता सरस्वती के गुणों का पूर्णतः वर्णन कोई भी नहीं कर पाया है। यहाँ कह रहे हैं केशवदास जी, भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है, केशवदास क्यों होना बखानी काहू पे गई। यहाँ कह रहे हैं केशवदास जी कह रहे हैं कि यद्यपि उनकी महिमा का वर्णन भूतकाल के लोगों ने अपनी सामर्थ्य भर से किया है, भूतकाल में अर्थात कहना चाहते हैं कि अपनी सामर्थ्य के अनुसार भूतकाल में भी माता सरस्वती की महिमा का, माता सरस्वती की उदारता का बखान होता रहा है। आगे कह रहे हैं कि जो वर्तमान में जो लोग हैं, वर्तमान के जो लोग हैं, वो भी अपनी अपनी बुद्धि के अनुसार, अपनी पूर्ण बुद्धि के अनुसार माता सरस्वती की महिमा का बखान कर रहे हैं और भविष्य काल में भी मनुष्य उनकी प्रशंसा करते रहेंगे, फिर भी उनके गुणों का पूर्णतः वर्णन न हो सकेगा। कहना चाहते हैं कि भावी भूत वर्तमान तीनों कालों में, प्राचीन काल में भी लोग अपनी बुद्धि के अनुसार वर्णन करते रहे हैं, वर्तमान में भी कर रहे हैं और भविष्य में भी करते रहेंगे। जगत बखानत, संसार के लोग माता सरस्वती की महिमा का, उनके गुणों का बखान करता रहेगा, केशवदास केशवदास जी कहते हैं कि क्यों होना बखानी काहू पे गई, फिर भी माता सरस्वती के गुणों का बखान पूरा नहीं हो सकेगा। अर्थात माता सरस्वती की उदारता और महिमा का वर्णन कोई भी पूरी तरह से नहीं कर पाएगा, कोई भी ऐसा समर्थ व्यक्ति नहीं है जो माता सरस्वती की उदारता और महिमा का वर्णन पूरी तरह से कर सके। आगे कह रहे हैं केशवदास जी कि पति बरने चार मुख, पूत बरने पांच मुख, नाती बरने षटमुख, तदपि नहीं नहीं। इसके माध्यम से केशवदास जी कहना चाहते हैं कि उनके पति ब्रह्मा अपने चारों मुखों से, उनके पुत्र महादेव भगवान शिव अपने पांचों मुखों से तथा उनके जो नाती हैं, पौत्र हैं, शिव के पुत्र अपने छह मुखों से, अपने षट मुखों से उनके गुणों की प्रशंसा करते रहे हैं। अर्थात कहना ये चाहते हैं कि उनके पति जो हैं ब्रह्मा जी, वो अपने चारों मुखों से, ब्रह्मा के चार मुख माने गए हैं, अपने चारों मुखों से, और उनके पुत्र हैं भगवान शिव, वो अपने पांचों मुखों से, तथा उनके जो नाती हैं, पौत्र हैं कार्तिकेय, शिव के पुत्र कार्तिकेय, वो अपने छहों मुखों से, षट मुखों से सरस्वती के गुणों की प्रशंसा करते रहे हैं। फिर भी कुछ न कुछ नई विशेषता उनसे कहने को छूट ही गई है। षटमुख तद भी नहीं, नहीं नहीं, फिर भी कुछ विशेषताएं हैं माता सरस्वती की, जो नई नई विशेषताएं हैं वो उनसे छूट ही जाती हैं। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि जब बड़े बड़े ऋषि मुनि देवता ब्रह्मा शिव कार्तिकेय ही माता सरस्वती के गुणों का बखान नहीं कर सके, उनकी उदारता का वर्णन नहीं कर सके, तो फिर भला मैं कैसे कर सकता हूँ? मैं तो एक सामान्य इंसान हूँ, तो सामान्य मनुष्य होकर मैं कैसे कर सकता हूँ? कवि का तात्पर्य यही है। का विशेष इस प्रकार से रहेगा। माँ सरस्वती की महिमा और उदारता का मनोहारी वर्णन हुआ है। कवि की भाषा साहित्यिक ब्रज लाक्षणिकता से युक्त बोधगम्य एवं अंतर्मन को छू लेने वाली है। कवि अपने मंतव्य को प्रकट करने में सफल रहे हैं। कवि के शिल्प विधान में सहजता विद्यमान है। नई नई में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार वहाँ होता है जहाँ दो शब्दों की आवर्ती हुई हो लेकिन दोनों का अर्थ समान हो, वहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। अगले दो पदों की व्याख्या आपको अगले वीडियो में देखने को मिलेगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।